जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे EXERCISE 3.3 का क्वेश्चन नंबर 9। इसमें दिया है cos 3 pi by two plus x, cos 2 pi plus x, cot 3 pi upon two minus x plus cot 2 pi plus x equal है 1 के। हमें इसमें L H S equal to R H S proof करना है। ओके, तो इस सब में कई सारी आइडेंटिटी अप्लाई होंगी, तो एक एक एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहले है cos 3 pi upon two plus x, 3 pi upon two y axis पर होता है। Y axis पर जो भी cos वाली टर्म होती है वो चेंज हो जाती है साइन में, और जो एंगल x है साइन के साथ वो हमें लिख देना है। ये एक आइडेंटिटी बन गई, यानी कि जो cos 3 pi upon two plus x है ये हो जाएगा यहाँ पर साइन x। तो 3 pi by two plus x की जगह पर आ जाएगा साइन x। इसके बाद यहाँ पर है cos 2 pi plus x, इसको भी यहाँ पर <clears throat> लिख दिया है। ये आइडेंटिटी होती है जो 2 पाई वाली लाइन है, ये x axis पर है, इस पे cos cos ही रहता है, इसमें कोई चेंज नहीं होता है। इसके बाद जो एंगल है x, ये इसे cos के साथ लिख देंगे। इसका मतलब cos 2 pi plus x ये cos x के इक्वल हो जाएगा, ये आइडेंटिटी है। अब cos 2 pi plus x की जगह पर लिखेंगे cos x। इसके बाद बड़े ब्रैकेट के अंदर है cot 3 pi upon two minus x। अगर हम cot की बात करें, ये एक आइडेंटिटी बनती है, तो यहाँ पर लिखेंगे cot, उसके बाद 3 pi upon two minus x। देखो 3 pi upon two x, sorry 3 pi upon two है, 3 पाई अपॉन टू पर जो कॉट है वो चेंज हो जाता है टेन में, और 3 पाई अपॉन टू है माइनस एक्स करेंगे तो ये थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव होता है, सो यहाँ पर टेन आ जाएगा। उसके बाद जो एंगल है एक्स, इसे टेन के साथ लिख देंगे। सो यहाँ पर cot 3 pi upon two minus x दिया है, ये इक्वल हो जाएगा टेन एक्स के। तो यहाँ पर cot 2 pi plus x है, ये भी आइडेंटिटी होती है। 2 पाई पर कोई भी कॉट में कोई भी चेंज नहीं आता है तो ये एज it is रहेगा। उसके बाद एंगल है एक्स, इसे लिख देंगे तो 2 पाई प्लस एक्स की जगह पर 2 पाई प्लस एक्स की जगह पर यहाँ पर हम लिख देंगे कॉट एक्स। अब हमने क्लास टेंथ में एक फॉर्मूला सीखा था Tan equal to sine x upon cos x और cot equal to cos x upon sine x, उसे यहाँ पर हम अप्लाई कर देंगे। टेन एक्स की जगह पर हम लिख देंगे sine x upon cos x और कॉट एक्स की जगह पर हम लिख देंगे cos x upon sine x, okay. उसके बाद यहाँ पर sine x as it is, cos x as it is, cross multiply होगा, इसे मैं मार्क कर देती हूँ, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा और डेनोमिनेटर का डेनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा, ओके। साइन एक्स को साइन एक्स से मल्टीप्लाई किया साइन स्क्वायर एक्स, कॉस को कॉस से मल्टीप्लाई किया कॉस स्क्वायर एक्स, और नीचे डेनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया तो cos x into sine x, ये हो गया sine x into cos x. अब यहाँ पर <clears throat> साइन एक्स से sine x cancel, cos x से कॉस एक्स कैंसिल, ओके। अब हमने क्लास टेंथ में एक और फॉर्मूला सीखी थी, वो थी sine square x plus cos square x होता है इक्वल वन के। तो इस sine square x plus cos square की, कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पर हम लिख देंगे वन। तो यहाँ पर देखो हमें यही प्रूव करना था, तो एल एच एस को जब हमने सॉल्व किया तो हमें मिला वन, तो ये हमारा प्रूव हो चुका है L H S equal to R H S. तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।